नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। सभी के चेहरे में वो बात नहीं होती, थोड़े से अंधेरे से रात नहीं होती। जिंदगी में कुछ लोग बहुत प्यारे होते हैं, क्या करें उन्हीं से हमारी मुलाकात नहीं होती। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए अब शुरू करते हैं। यदि अंधकार से लड़ने का संकल्प कोई कर लेता है तो एक अकेला जुगनू भी सब अंधकार हर लेता है। बारिश की बूंदें भले ही छोटी हों, लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है। वैसे ही हमारे छोटे-छोटे प्रयास भी जिंदगी में बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। आप भी छोटे-छोटे प्रयासों से अपना भविष्य उज्जवल बना सकते हो। बस कोशिश करते रहिए जब तक जीत हासिल ना हो जाए। गलतियां करना बुरा नहीं है, बल्कि अपनी गलतियों से सीख ना लेना बुरा है। सलाह के सौ शब्दों से ज्यादा अनुभव की एक ठोकर ही इंसान को बहुत मजबूत बनाती है। अपनी छवि का ध्यान रखें, क्योंकि इसकी आयु आपकी आयु से कहीं ज्यादा होती है। हमेशा अच्छी संगत करें और औरों को भी यही प्रेरणा दें। संस्कारों से बड़ी कोई वसीयत नहीं होती और ईमानदारी से बड़ी कोई विरासत नहीं होती। इंसान हर घर में जन्म लेता है, लेकिन इंसानियत कहीं कहीं ही जन्म लेती है। इसीलिए आप भी हमेशा इंसानियत निभाइए। पूरे संसार में ईश्वर ने केवल इंसान को ही मुस्कुराने का गुण दिया हुआ है। इस गुण को खोइए मत, खुद भी मुस्कुराएं और औरों के चेहरे पर भी मुस्कान लाएं।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग रहने वाला है ऑरेंज कलर और जो लकी नंबर है वो नंबर आठ बन रहा है आज के लिए। तो ग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार बनी हुई है। सितारे कहते हैं कि परिवार से रिलेटेड जो बातें हैं वो आपके मन के खिलाफ होने की वजह से लोगों के प्रति आपके विचार बदलने ही लगेंगे। अगर आपको कोई आर्थिक प्रगति मिलती है तो उसका फ़ायदा आपके परिवार को भी हो सकता है। नई प्रॉपर्टी लेने का विचार बहुत ही बढ़िया रहेगा, आप ले सकते हैं, लेकिन वास्तु विशेषज्ञ के द्वारा मिला मार्गदर्शन ज़्यादा बेटर रहेगा। इस समय जो है आप अगर कोई भी भूमि वगैरह खरीदते हैं तो अगर उसे रेनोवेट करेंगे, बनवाएंगे, कुछ भी चीज़ें करते हैं तो आपको जो है वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग ज़रूर करवानी चाहिए।
इससे जो है बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं आपको। साथ में आज कई लोगों को जो है शरीर में कहीं दर्द वगैरह भी हो सकती है। आज धार्मिक क्रियाकल्पों में ज़्यादा आप बिजी रहेंगे। किसी धार्मिक यात्रा का भी योग बन रहा है आज का। भाइयों के साथ संबंध बहुत ही बढ़िया रहेंगे। पुराने तनाव से मुक्ति मिलती नजर आएगी। बच्चों का उनके सुख सुविधाओं से रिलेटेड वस्तुओं के लिए शॉपिंग का भी मूड बन सकता है। बच्चे काफ़ी शॉपिंग करेंगे आज के दिन, ज़रा अपनी जेब ढीली रखकर चलिएगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि दूसरों के मुद्दे में टांग मत अड़ाइएगा, नहीं तो आपका अपमान हो सकता है बीच में। पिता की किसी बात की अवहेलना करना उनकी नाराजगी का कारण बनेगा, इसलिए ज़रा ऐसे मत कीजिएगा। इस समय युवाओं और स्टूडेंट्स को अपनी पढ़ाई और कैरियर में विशेष रूप से ध्यान देने की ज़रूरत है, तभी हम आगे प्रगति कर पाएंगे। आपके जीवन के बारे में दूसरों की क्या राय है और दूसरों की सोच को ज़्यादा महत्व देने की वजह से आपके अंदर पोटेंशियल होने के बावजूद भी आप उसका फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। अपने जो विचार हैं उनका दायरा बढ़ाना होगा। आपको जो है अपने आप को चेंज करना होगा, बदलाव लाने होंगे जैसा माहौल चल रहा है। अगर आप खुद को अपडेट नहीं करेंगे तो लोग आपको ओल्ड फैशन कहेंगे, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। आज आपको जो है सबसे आगे निकलने की कोशिश करनी चाहिए और समय के रहते आपको हर चीज़ बदलनी चाहिए। सरकारी कामों को पूरा करने के लिए दिन बहुत ही बढ़िया कहा जा रहा है। विरोधियों की प्लानिंग्स को ध्वस्त करें और अच्छे परिणाम मिल सकते हैं आपको। प्रशंसा भी मिल पाएगी। लोग आपसे खुद के जो पर्सनल मामले हैं उन चीज़ों से रिलेटेड सलाह मशवरा ले सकते हैं आपसे। कुल मिलाकर समय जो है पूर्ण रूप से आपके पक्ष में है, इसका बेहतरीन उपयोग कीजिएगा। लेकिन ज़रा सी लापरवाही की वजह से कुछ चीज़ें आज इधर उधर हो सकती हैं, जिसकी वजह से मानसिक तनाव भी हावी रहेगा। और हाँ, आप में सहन शक्ति की कमी हो सकती है। स्टूडेंट्स लोग जो हैं इधर उधर की बातों में ज़रा वक्त ज़ाया बिल्कुल भी मत कीजिएगा, वरना आपकी पढ़ाई में खलल पड़ सकता है। ज़रा ध्यान रखिए। बात करते हैं बिजनेस और करियर की। आज व्यवसाय में कुछ ठोस और ख़ास फैसले होने की वजह हो सकते हैं, मतलब फैसले हो सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट, तो आपको ये फैसले लेने चाहिए और सोच समझ कर। इम्पोर्टेंट लोगों के संपर्क में आपके कार्य बनते नजर आएंगे। नौकरी में पदोन्नति मिल सकती है, प्रमोशन होगा। ऑफिस में माहौल जो है आपके पक्ष में रहेंगे, परिस्थितियां अनुकूल बनी हुई हैं, दिक्कत वाली कोई बात नहीं। नौकरी में बदलाव लाने का प्रयत्न बड़ी मेहनत के बाद सफलता प्रदान करेगा आपको। आज कारोबारी जो हालात हैं वो भी सुधरते नजर आ रहे हैं। व्यापार में विस्तार से रिलेटेड योजनाएं बन सकती हैं, उनमें छोटी मोटी परेशानियां आएंगी, लेकिन आप पूर्ण करने में उसे सफलता हासिल कर सकते हैं।
आज आपकी जो मीटिंग है किसी राजनीतिज्ञ से भी हो सकती है, जो कि आगे चलकर फ़ायदेमंद रहेगा आपके लिए। आज आपके जो काम है कुछ हद तक रुक भी सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों के पूर्ण होते नज़र आ रहे हैं। अफसरों के साथ आपके जो रिश्ते हैं उनमें काफ़ी सुधार होता नज़र भी आ सकता है। सहकर्मी और सहयोगी के साथ आपका जो सहयोगात्मक रवैया है वो बढ़िया रहेगा। पहले से ज़्यादा आपका जो रवैया है वो ठीक ठाक बना रहेगा। बॉस आपसे बेहद खुश रहेंगे। जो लोग मार्केटिंग का काम करते हैं उनके लिए आज थकावट भरा दिन रह सकता है। आज आप काफ़ी बिजी भी रहने वाले हैं और आपको दिन जो है काफ़ी ठीक ठाक नहीं लगेगा। थोड़ा चिड़चिड़ापन आपको देखने को मिल सकता है अपने आप में, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। वैद्यकीय क्षेत्र से जुड़े लोगों को प्राइवेट प्रैक्टिस के बारे में सोचना उचित रहेगा। आगे चलकर आपको बहुत ही बढ़िया चीज़ देखने को और उपलब्धि देखने को मिल सकती है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की लव लाइफ की। लव लाइफ कहती है कि जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर नाराज़गी रह सकती है। आज ज़रा अपने रवैये को चेंज कीजिए थोड़ा सा, लेकिन ध्यान रखिएगा कि घर की बातें बाहर मत जाने दीजिएगा। आज आपको हर पहलू को सोच समझकर हल निकालना है। फिजूल की जो गतिविधियां हैं उनमें समय ज़रा ज़ाया मत कीजिएगा। पति पत्नी के संबंध में बहुत ही अच्छे रिलेशन बने रहेंगे। आप एक दूसरे के साथ कहीं बाहर भी जा सकते हैं टाइम स्पेंड करने के लिए। विवाह से रिलेटेड प्रगति हो सकती है, लेकिन थोड़ी देर लगेगी इसमें। साथ में आज आपका जो पुराना हुआ अटका हुआ कोई पैसा है वो भी मिल सकता है। पारिवारिक वातावरण सौहार्दपूर्ण रहेगा। नए मेहमान की आने की आगमन हो सकता है, नए मेहमान की आहट हो सकती है। यानी कि जो लोग विवाह करना चाहते हैं उनकी ज़िंदगी में कोई आ सकता है, या फिर जो लोग पहले से शादीशुदा हैं उनके घर में नन्ना मुन्ना मेहमान आ सकता है। अब आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के हेल्थ की। तो हेल्थ कहती है कि किसी पुरानी चल रही शारीरिक समस्या में सुधार होगा। अपना ख्याल रखिए क्योंकि ये दिन बहुत ही मिले जुले रहेंगे, क्योंकि ठंड बढ़ रही है तो आपको मच्छरों से सावधान रहना होगा। आप ऊर्जावान और स्वस्थ महसूस कर पाएंगे आपको ज़्यादातर। और हाँ, साथ में आज आपको जो है पेट से रिलेटेड जो है तकलीफ थोड़ी बहुत हो सकती है। बुजुर्गों की सेहत में बदलाव होता नजर आएगा, चिंता थोड़ी बहुत बढ़ सकती है, ध्यान रखिएगा। बाकी लोगों का स्वास्थ्य नॉर्मल और ठीक ठाक ही रहेगा, लेकिन हाँ, माता के स्वास्थ्य को लेकर चिंता बनी रहेगी, इसलिए लापरवाही ज़रा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अब अंत में आज के विशेष उपाय की तरफ। तो विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है सदगुरु के द्वारा दिए गए नाम का जो है अभ्यास करना चाहिए, सिमरन करना चाहिए। उससे बहुत ही आपके जो काम है बनते तो नजर आएंगे, लेकिन आपको आध्यात्मिक उन्नति भी बढ़ती नजर आएगी। इसी के साथ ही आज गुप्त रूप से दान दान पुण्य करें, गौशाला में कुछ दान दीजिए, साथ ही में अनाथालय में जितना हो सके उतना दान अपनी क्षमता के अनुसार जरूर कीजिएगा, लेकिन गुप्त रूप से कीजिए, किसी को बताकर मत कीजिए तो ही बेटर रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।